हेलो, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का इतिहास academy में। और दोस्तों आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक के बारे में हम बात करने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, पुस्तक जो है वह सहायक आचार्य से संबंधित है। सहायक आचार्य Assistant Professor इतिहास। जी हाँ दोस्तों, अभी कुछ दिनों पश्चात ही Assistant Professor का एग्जाम भी होने वाला है, ठीक है। अब आप ये सोचेंगे गुरुजी अब एग्जाम तो आ गया, तो इस पुस्तक के बारे में अब आप क्यों बता रहे हो और ये पुस्तक जो है <laughs> एन वक्त पर आई है। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। यह जो पुस्तक है ये पुस्तक रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बनाई गई है, ठीक है। इसीलिए मैं इसका रिव्यू लेकर आया हूं, बिकॉज दोस्तों इसके अंदर रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण तथ्यों को, महत्वपूर्ण प्रश्नों को, प्रश्नों के साथ उनकी व्याख्याओं को, अदर राज्यों में लगे पीजीटी, ठीक है, अदर राज्यों में लगे Assistant Professor और ugc NET के महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन किया गया है, ठीक है दोस्तों। यह जो है सहायक आचार्य इतिहास प्रथम खंड, ठीक है, प्रथम खंड से संबंधित है। जैसा कि मैंने आपको बताया, तथ्यों, प्रश्नों और इन सब का क्या है, संकलन है। अभी दोस्तों इस पुस्तक की हम बात करने वाले हैं, एक एक बात जानेंगे। चलिए, पुस्तक के संपादक है दो, दोस्तों डॉक्टर Amit Kumar Rainkwar जी, जो कि स्वयं सहायक आचार्य है। इससे पहले भी मैं इनकी दो पुस्तकों का रिव्यू कर चुका हूं, जो कि इतिहास, दर्शन और लेखन से संबंधित थी, ठीक है। यह जो पुस्तक है इसके संपादक डॉक्टर Amit Kumar Rainkwar और लेखक की बात करें दोस्तों तो रामकिशोर तिवारी और नरेंद्र कुमार सैनी इसके लेखक हैं, जो कि स्कूल व्याख्याता हैं, ठीक है, दोनों ही। चलिए दोस्तों, तो इस पुस्तक की बात करें सबसे पहले तो देखिए, कुछ दिन पहले पुस्तक प्राप्त हुई। पुस्तक को दोस्तों अच्छे से पढ़ा, अध्ययन किया, इसमें दी गई बहुत सारी तालिकाओं को मैंने देखा और दोस्तों तालिकाएं जो है वो है महत्वपूर्ण है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तथ्यात्मक रूप से अगर हम देखें दोस्तों तो तथ्यों को समेटे हुए हैं सारे। चलिए दोस्तों, तो <coughs> पुस्तक के अंदर पृष्ठ देखें तो पृष्ठ है छह सौ चौसठ, ठीक है, छह सौ चौसठ पेज है। अब इस पुस्तक के अंदर क्या है, चलिए, क्योंकि यहाँ पे आपको स्पष्ट नहीं समझ में आ रहा होगा कि पुस्तक में आखिरकार दिया हुआ क्या है, ठीक है। वैसे तो लिखा हुआ है, प्रश्नोत्तर भी है, तालिकाएं भी है, तथ्य भी है, लेकिन किस फॉर्मेट में है वो मैं आप, आपको बताने वाला हूं। देखिए दोस्तों, पुस्तक की बात कर लेते हैं। देखिए, बात हो चुकी है, राइटर्स की बात हो चुकी है, संपादक की बात हो चुकी है, पुस्तक का कवर पेज कुछ इस प्रकार का है। और दोस्तों आप सभी को मालूम होना चाहिए कि कुछ समय पहले ये पुस्तक जो है यह ट्रेंडिंग भी थी। अमेजन, अमेजन पर आप देखेंगे तो दोस्तों ये थर्ड नंबर पे ट्रेंड भी कर रही थी। दो सौ पिचहत्तर रुपए इसकी जो कीमत है अमेजन पर, तीसरे नंबर पर ट्रेंड कर रही थी पुस्तक, है ना, यानी कि विद्यार्थियों द्वारा पसंद भी की गई थी। और दोस्तों परीक्षा के समय ऐसी पुस्तक की आवश्यकता भी विद्यार्थी को पड़ती है जिससे वह स्वयं जो है क्या कर सके, रिवीजन कर सके, महत्वपूर्ण तथ्यों को एक जगह देख सके, है ना। क्योंकि दोस्तों बुक्स जो है वहां से रिवीजन होना पॉसिबल नहीं है, तो हमें कुछ किसी ऐसी पुस्तक की जरूरत होती है जो नोट्स फॉर्मेट में हो, ठीक है, नोट्स फॉर्मेट में हो, प्लस जिसके अंदर तथ्यों का, महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन किया हो और सारी चीजें हमें एक ही जगह मिल जाए। क्योंकि दोस्तों यह प्रथम खंड से संबंधित है, जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है प्रथम खंड।
इतिहास। Assistant Professor अभी राजस्थान के अंदर जो Assistant Professor exam लगेगा दोस्तों उसमें प्रथम खंड से संबंधित है, तो इसके अंदर प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और इतिहास दर्शन व लेखन को ही समाहित किया गया है। यानी कि इस पुस्तक के अंदर आपको आप किन किन इतिहास के किन किन खंडों का अध्ययन करेंगे, तो प्राचीन भारत का, मध्यकालीन भारत का, इतिहास दर्शन और लेखन का। ठीक है, बाकी जो विद्यार्थी उन्हें पता है प्रथम खंड के अंदर क्या क्या है। चलिए आगे देखिए, तो जैसा कि मैंने आपको बताया प्राचीन भारत का इतिहास है, ठीक है, मध्यकालीन भारत का इतिहास है, इतिहास दर्शन एवं लेखन है और तालिकाएं दी गई है। प्राचीन भारत के इतिहास में दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न जो है उनका संकलन है, टॉपिक वाइज है, शुरुआत से दोस्तों प्रागैतिहासिक काल और पूरा फिर हम पढ़ते हैं, ठीक है, हड़प्पा और वैदिक सब कुछ, सबके प्रश्न है, महत्वपूर्ण प्रश्न दिए हुए हैं और दोस्तों प्रश्नों के साथ उनकी व्याख्याएं भी की गई है, है ना, अच्छी व्याख्या की गई है। और पुराने प्रश्न पत्रों में यूजीसी नेट के भी प्रश्नों को संकलित किया गया है, यूजीसी नेट के भी प्रश्नों को जोड़ा गया है और अदर स्टेट में जो Assistant Professor के एग्जाम लगे हैं उनको भी और पीजीटी के जो एग्जाम लगे हैं उनको भी संकलित किया गया है। ऐसा ही मध्यकालीन भारत में भी है और ऐसा ही इतिहास दर्शन एवं लेखन में भी है। तालिकाओं की बात करेंगे कि तालिकाएं किससे संबंधित है, थोड़ा सा इस पुस्तक की अनुक्रमणिका पर दोस्तों ध्यान देते हैं। आइए तो देखिए दोस्तों प्राचीन भारत का इतिहास, यहाँ पर दोस्तों देखिए प्राचीन भारत में हम देखते हैं साहित्यिक स्रोतों से, मतलब स्रोत से लेकर फिर वही प्रागैतिहासिक काल और ये सारे वैदिक, उसके बाद में टोटल जो इतिहास है मौर्य काल, मौर्योत्तर काल, है ना। आगे देख लीजिए पूरा यहां तक जो है महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रश्नों की व्याख्या, यानी कि एन वक्त पर विद्यार्थी को क्या चाहिए, यानी परीक्षा से दो हफ्ते तीन हफ्ते, है ना, पंद्रह दिन पहले आदमी को क्या चाहिए, विद्यार्थी को चाहिए कि रिवीजन करना, प्रश्नों से ज्यादा से ज्यादा क्या करना, प्रैक्टिस करना, है ना, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करना और स्वयं का मूल्यांकन करना। तो दोस्तों प्रैक्टिस के लिए जो है अच्छे प्रश्न इसमें दिए गए हैं। उसके पश्चात मध्यकालीन भारत में दोस्तों वही स्रोत से शुरू है, उसके बाद में वही सल्तनत काल और सब कुछ, इसके अंदर मुगल काल सब मिलेगा आपको, है ना। और इतिहास दर्शन और लेखन की बात करें तो इसके भी कुछ महत्वपूर्ण आपको यहाँ पर प्रश्न मिलने वाले हैं। यहाँ से दोस्तों प्रश्न आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है, बिकॉज दोस्तों प्रश्न भी महत्वपूर्ण है और व्याख्याओं के अंदर भी बहुत महत्वपूर्ण तथ्यों का संकलन किया गया। आप देखिएगा, आप पढ़ेंगे तो, है ना, क्योंकि पूरी पुस्तक तो यहाँ पर खोलकर पढ़ाना दोस्तों पॉसिबल नहीं है। सबसे अच्छी चीज मुझे लगती है दोस्तों तालिकाओं वाली, तालिकाओं को अलग से हाईलाइट करके पुस्तक के अंदर दिया गया है। देखिए तालिकाएं हैं, अब इन तालिकाओं में देखिए दोस्तों हड़प्पा सभ्यता उनके स्थल हैं, ठीक है, इसके अलावा <clears throat> वैदिक साहित्य संबंधित तालिकाएं हैं, ठीक है, इसके अलावा देखिए अशोक स्तंभ से संबंधित तालिका है और इसके अलावा जनपद से संबंधित तालिकाएं हैं, बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण। देखिए सल्तनतकालीन शब्दावलियां हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती है। मंदिरों की शैलियां हैं दोस्तों, मंदिर स्थापत्य की शैली है, ठीक है, नागर है, बेसर है, द्रविड़ है, उनके उनसे संबंधित मंदिर है, गुप्त युगीन मंदिर है, ठीक है, द्रविड़ शैली के मंदिर है, सब सबकी क्या यहाँ पर आपको मिलेगी तालिका। तालिकाएं जो है दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण है, अगर आप इन तालिकाओं को भी अच्छे से पढ़कर जाते हैं तो यहाँ से प्रश्न आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा है। तथ्यों को बहुत ही अच्छे से इन तालिकाओं के अंदर दोस्तों दिया गया है। अभी आपको देखिए कुछ तालिकाएं मैं दिखाता हूं, देखिए जैसे कि ये मुगल कालीन सिक्कों की तालिका है। अब आपको कितना स्पष्ट दिख रहा है वो मुझे नहीं पता, लेकिन दोस्तों आप जो है अमेजन पर जाके अगर इस पुस्तक में कुछ पेज दिए हुए हैं वो देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर मुहर है, इलाही है, है ना, विवरण दिया गया अच्छे से। और देखिए आपको कुछ मैं महत्वपूर्ण तालिकाएं दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर है प्रागैतिहासिक काल से संबंधित पूरा पाषाणकालीन। अब आपने देखा होगा कि अक्सर एग्जाम में, अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्थल पूरा पाषाणकालीन है, कौन सा स्थल नव पाषाणकालीन है, कौन सा स्थल मध्य पाषाणकालीन है ना। तो देखिए मध्य पाषाण काल के स्थल है, विशेषताएं भी है, किस जगह पर है, सब सब चीजें दी गई है। इसके अलावा देखिए दोस्तों एक तालिका महत्वपूर्ण शेरशाह सूरीकालीन वास्तुकला है, मुगल कालीन वास्तुकला से बहुत ज्यादा प्रश्न आते हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर अकबर कालीन वास्तुकला की तालिका है, यहाँ पर मुगल वास्तु की कंप्लीट तालिका दे रखी है, है ना। यहाँ पर मस्जिदें हैं, उनके निर्माण करता है, वर्ष है, ठीक है, विशेष तथ्य अगर किसी से रिलेटेड है तो वो है। कुल मिला के इस पुस्तक में दोस्तों, चलिए एक बात के लिए तो आप फिर भी कह देंगे कि हाँ प्रश्न तो आपको कहीं से भी मिल जाएंगे, चलिए ठीक है। आपके पास देखिए प्रश्नों का हमें क्या करना होता है, प्रश्नों से हमें हमारा मूल्यांकन करना होता है, हमें हमारी तैयारी को जांचना होता है कि हमने कितनी तैयारी की है, है ना। चलिए प्रश्न के लिए, प्रश्नोत्तर के लिए आपके पास कोई भी पुस्तक हो, ठीक है, हमें प्रश्नोत्तर निकालने हैं, अच्छे प्रश्नोत्तर निकालने हैं, ठीक है, जो भी पुस्तक आप पढ़ सकते हैं। लेकिन दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण काम जो इस पुस्तक का मुझे लगता है वो है तालिकाएं, ठीक है। ऐसी तालिकाएं दोस्तों हर पुस्तक में आपको नहीं मिलेगी, और अगर मिलेगी भी तो एक जगह नहीं मिलेगी। अब देखिए दोस्तों ये जो है यहाँ से दोस्तों प्रागैतिहासिक काल से तालिकाएं शुरू हो रही है, हड़प्पा, उसके बाद वैदिक, उसके बाद जैन धर्म, ठीक है, उसके बाद में फिर मौर्य, उसके बाद दोस्तों गुप्त काल से संबंधित, उसके बाद में फिर दक्षिण भारत, फिर विजयनगर साम्राज्य, दक्कन, यानी कि आप ये देखेंगे फिर मध्यकालीन भारत। तो आप ये देखेंगे कि तालिकाएं जो है दोस्तों एकदम प्राचीन भारत से लेकर और दोस्तों उसके बाद में लगभग लगभग पूरी जो मध्यकालीन भारत तक का इसमें इतिहास है, मध्यकालीन भारत तक की इसमें तालिकाएं दे रखी है। प्लस इतिहास दर्शन और लेखन से संबंधित भी दोस्तों इतिहासकारों के प्रमुख इतिहासकार, है ना, अलग अलग विचारधाराओं के इतिहासकार वो भी दिए हुए हैं। तो तालिकाओं वाला काम सबसे बेस्ट है। और दोस्तों यहाँ से प्रश्न पक्का फंसेंगे, है ना। आप देखिएगा इस पुस्तक की सार्थकता आपको कब पता चलेगी, जब एग्जाम होगा उसके पश्चात आपको पता चलेगा यहाँ से प्रश्न फंसेंगे, बिकॉज दोस्तों काम थोड़ा महत्वपूर्ण किया गया है। आपको पता होगा मैंने एक इतिहास की आकाशगंगा वाली क्लास ली थी, वो क्लास भी कुछ इसी प्रकार की थी, वो क्लास भी कुछ इसी प्रकार की थी। उसमें भी दोस्तों महत्वपूर्ण तालिकाएं मैंने दी थी, है ना, उसमें भी महत्वपूर्ण कथन मैंने दिए थे, महत्वपूर्ण पुस्तकें मैंने दी थी। सेम टू सेम वैसा ही काम इसमें हुआ है। महत्वपूर्ण कथन भी मिलेंगे, महत्वपूर्ण तथ्य भी मिलेंगे, महत्वपूर्ण तालिकाएं भी मिलेगी, प्रश्नोत्तर भी मिलेंगे। पुस्तक अच्छी है दोस्तों, है ना। और दोस्तों डॉक्टर Amit Kumar Rainkwar सर जो है इनकी पुस्तकें काफी अच्छी होती है, क्योंकि इससे पहले भी मैं इनकी पुस्तक के रिव्यू कर चुका हूँ, है ना। परीक्षा के दृष्टिकोण से उपयोगी पुस्तक होती है, है ना। और अभी भी समय है दोस्तों, है ना, तालिकाएं पढ़ जाओगे, काफी प्रश्न उसमें से फंसने के चांस हैं, है ना। तो एकदम रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बुक निकाली गई है और सही समय ही है, है ना। थोड़ा बहुत आप देख रहे हैं तो सही समय है, रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बुक बेस्ट है।
अगर आप रिवीजन करें, जल्दी जल्दी प्रश्नों को सोल्व करना चाहें तो पुस्तक ले सकते हैं। और इस पुस्तक का जो लिंक है, अमेजन का जो लिंक है दोस्तों, वो मैं अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहां से भी आप जाके परचेज कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वहां पर भी आपको कुछ जो है तालिकाएं दी हुई है, वहां भी देख लेना, है ना। और बाकी मार्केट में जाइए, मार्केट में जाके देखिए, थोड़ा सा खोल के चार पांच दस पन्ने पलट के देखिए, थोड़ा पढ़ के देखिए, बात समझ में आती है तो जरूर परचेज कीजिए। किताब अच्छी है और अभी फिलहाल ये सहायक आचार्य के लिए निकाली गई है। बाकी दोस्तों ये हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट किताब है, है ना। हर एग्जाम बोले तो चाहे वो आगे अभी स्कूल व्याख्याता का लगे, पीजीटी का लगे। हाँ, इसके अंदर दोस्तों मॉडर्न इंडिया नहीं है बस, है ना, मॉडर्न इंडिया नहीं है, प्रथम खंड को लेकर बनाई गई है। तो प्राचीन, मध्यकालीन और इतिहास, दर्शन व लेखन इसके अंदर समाहित किया गया है, ठीक है। तो पुस्तक अच्छी है, हाँ थोड़ी मोटी है, मोटी है दोस्तों क्योंकि इसमें <coughs> बहुत महत्वपूर्ण चीजें ऐड की गई है, छह सौ चौसठ पेज है। बाकी दोस्तों तालिकाओं को पढ़ जाए, देखिए बहुत सारी तालिकाएं। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा, जैसे अकबर के नवरत्नों से संबंधित तालिका बनी पड़ी, अलग कलर में हाईलाइट की गई है ना। अकबर के महत्वपूर्ण कार्य घटनाएं से संबंधित तालिकाएं हैं। और देखिए ये देखिए यहाँ पर है दोस्तों, गुप्तकालीन प्रशासन, अधिकारी और विभाग, हमेशा क्वेश्चन आता है, ऐसी तालिकाएं बनी हुई है। गुप्तकालीन वास्तु की तालिकाएं हैं, मतलब बीच बीच में आप देखेंगे बहुत सारी तालिकाएं हैं। ये देखिए <coughs> अशोक स्तंभ की तालिका है, लघु शिलालेखों की अलग है, चौदह दीर्घ शिलालेख की अलग तालिका बनी, यानी कि पूरा प्राचीन मध्यकालीन से संबंधित इसमें तालिकाएं आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों पुस्तक अच्छी है और समय है, ले सकते हैं। बाकी इससे पहले भी मैं इनकी दो पुस्तकों का रिव्यू कर चुका हूं, पुस्तकें अच्छी ही आती है। चलिए दोस्तों तो देख लीजिएगा, बाकी आप खुद जो है बुक स्टोर पे जाके भी देख सकते हैं, ऑफलाइन वहां पे उपलब्ध है आपके आसपास, तो वहां जाके देखिए, किताब आपको अच्छी लगेगी। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।